डूबते सूर्य को दिया अर्घ्य, अब उगते सूरज की होगी पूजा। बावल शहर सहित ग्रामीण इलाकों में समृद्धि, पुत्र प्राप्ति व मंगल कामना के पर्व छठ पर गुरुवार की शाम को डूबते सूर्य को अर्घ्य दिया गया। शुक्रवार की सुबह उगते सूर्य को अर्घ्य देकर महापर्व का समापन होगा। बावल शहर में छठ पूजा न्यूज संघ समिति ने ये कार्यक्रम आयोजित किए गए। शाम होने से पहले ही व्रती रामसरोवर तालाब श्री श्याम बाबा मंदिर बावल व नदियों पर डूबते सूर्य को अर्घ्य देने के लिए पहुँचने लगे। बड़ी संख्या में छठ व्रती अपने पूरे परिवार एवं गाजे बाजे के साथ छठ घाट पर पहुँचे। शाम को पूरे विधि विधान से छठ व्रतियों ने डूबते सूर्य एवं छठ माता की आराधना की। स्थानीय जनप्रतिनिधि व अन्य लोग भी व्रतियों को पर्व की शुभकामनाएँ देने छठ घाटों पर पहुँचे। सबसे ज्यादा रामसरोवर तालाब श्री श्याम बाबा मंदिर बावल समेत अन्य घाटों पर रही। प्रशासनिक अधिकारियों के साथ पुलिस के जवान पूरी तरह मुस्तैद रहे। सूर्य देव की उपासना का ये पर्व शुद्धता, स्वच्छता और पर्यावरण संरक्षण का संदेश देने वाला है। सूर्य देव के साथ साथ छठी मैया की पूजा का विधान है। इस व्रत में सूर्य और षष्ठी माता दोनों की उपासना होती है, इसलिए इसे सूर्य षष्ठी भी कहा जाता है। दिन में छठी व्रतियों ने गेहूँ, घी व शक्कर का ठेकुआ, चावल, घी और शक्कर का लड्डू प्रसाद के लिए बनाया। बाँस के बने सूप डाला, दौरा, टोकरी में प्रसाद को रखा गया। इसके साथ ही प्रसाद के रूप में सेब, केला, अमरूद, नींबू सहित अन्य फल प्रसाद के रूप में रखे गए। कल सुबह होगी उगते सूर्य की पूजा। आज तड़के उगते सूर्य को अर्घ्य दिया जाएगा। उगते हुए सूर्य को अर्घ्य देने के लिए छठ व्रती सूर्य उदय से पहले ही घाट पहुँचने लगेंगे। उगते सूर्य को अर्घ्य देने के बाद 36 घंटे का कठिन व्रत का पारण होगा। गूंजते रहे छठी मैया के गीत। घरों से लेकर घाटों तक भक्तिपूर्ण माहौल बना रहा। छठ महापर्व की तैयारियाँ घरों में कई दिनों से चल रही थी। घरों से लेकर घाटों तक भक्ति के गीत गूंजते रहे, जिससे माहौल को भक्तिमय बना दिया।
छठ व्रत में होती है सूर्य देव की पूजा। कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को डूबते सूर्य को अर्घ्य दिया जाता है। पूर्वी भारत समेत देश के विभिन्न इलाकों में छठी मैया का ये पर्व बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। इस व्रत का प्रारंभ चतुर्थी तिथि को होता है और षष्ठी तिथि को इसका पहला अर्घ्य दिया जाता है। इस व्रत में भगवान सूर्य की आराधना पूरी निष्ठा व परंपरा के साथ की जाती है। छठी मैया का ये व्रत काफ़ी कठिन होता है, इसलिए इसे महाव्रत और महापर्व के नाम से भी जाना जाता है। छठी मैया निसंतानों को संतान देती हैं और सभी बच्चों की रक्षा भी करती हैं। आइए जानते हैं आखिर कौन है छठी मैया। इनकी बहन है छठी मैया। छठ व्रत में होती है सूर्य देव की पूजा, फिर कौन है छठी मैया?
पौराणिक ग्रंथों के अनुसार भगवान ब्रह्मा की मानस पुत्री और सूर्य देव की बहन है षष्ठी मैया। इस व्रत में षष्ठी मैया का पूजन किया जाता है, इसलिए इसे छठ व्रत के नाम से भी जाना जाता है। पुराणों के अनुसार ब्रह्मा जी ने सृष्टि रचने के लिए स्वयं को दो भागों में बांट दिया, जिसमें दाहिने भाग में पुरुष और बाएं भाग में प्रकृति का रूप सामने आया। सृष्टि की अधिष्ठात्री प्रकृति देवी के एक अंश को देवसेना के नाम से भी जाना जाता है। प्रकृति का छठा अंश होने के कारण इन देवी माँ का एक प्रचलित नाम षष्ठी है, जिसे छठी मैया के नाम से जानते हैं। इस नाम से भी जाना जाता है। पुराणों में इस देवी को कात्यायनी के नाम से भी जाना जाता है। नवरात्र के छठे दिन इन्हीं माता की पूजा की जाती है। ग्रामीण समाज में आज भी बच्चे के जन्म के छठे दिन छठी पूजा का प्रचलन है। स्कंद पुराण में छठी मैया के व्रत के बारे में बताया गया है कि जो भी भक्त इस व्रत को सच्चे मन से करता है, उसकी सभी मनोकामना पूरी होती हैं, ये सभी सुखों को प्रदान करता है। छठी मैया संतान को दीर्घायु प्रदान करती हैं और बच्चों की रक्षा करना इनका गुण भी है। इस तरह देते हैं अर्घ्य। षष्ठी तिथि की सायकाल में सूर्य देवता को गंगा, यमुना या फिर किसी पवित्र नदी या तालाब के किनारे अर्घ्य दिया जाता है। अर्घ्य के दौरान नदी किनारे बांस की टोकरी में मौसमी फल, मिठाई और प्रसाद में ठेकुआ, गन्ना, केले, नारियल, खट्टे के तौर पर डाब, नींबू और चावल के लड्डू भी रखे जाते हैं। इसके बाद पीले रंग के कपड़े से सभी फलों को ढक दिया जाता है और दीपक हाथ में लेकर टोकरी को पकड़कर तीन बार डुबकी मारकर भगवान सूर्य को अर्घ्य दिया जाता है। इस प्रसाद को बहुत ध्यान से रखा जाता है। इसमें साफ सफाई और पवित्रता का विशेष महत्व है।